नमस्कार, मैं डॉक्टर J. R. Yadav, मूंगफली की खेती में आपका स्वागत है। प्रजातियाँ, मूंगफली की खेती खरीफ एवं जायद दोनों मौसम में की जाती है। बुआई के समय एवं क्षेत्र की अनुकूलता के अनुसार प्रजातियों का चयन करना चाहिए। अच्छी उपज प्राप्त करने के लिए उन्नतशील प्रजातियों का शुद्ध बीज ही प्रयोग करना चाहिए। खरीफ में उगाई जाने वाली प्रमुख प्रजातियाँ इस प्रकार हैं, जैसे कि चंद्रा, चित्रा, कौशल, प्रकाश, अंबर, टीजी सैंतीस ए, उत्कर्ष प्रमुख प्रजातियाँ हैं। खेत की तैयारी। मूंगफली की खेती विभिन्न प्रकार की मृदाओं में की जा सकती है, किंतु अच्छे जल निकास वाली कैल्शियम एवं जैव पदार्थों से युक्त बलुई दोमट एवं हल्की दोमट मृदा में इसकी खेती उत्तम रहती है। मई के महीने में खेत की एक जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से करके दो तीन जुताइयाँ कल्टीवेटर या हैरो से करके मिट्टी को भुरभुरा बना लेना चाहिए। इसके बाद पाटा चलाकर खेत को समतल कर लेना चाहिए, जिससे नमी संचित रह सके। बीज की मात्रा एवं बुआई। अच्छी उपज प्राप्त करने के लिए उन्नतशील प्रजातियों का शुद्ध बीज ही प्रयोग करना चाहिए। इसके लिए बीज को हमेशा प्रमाणित एवं विश्वसनीय स्रोतों से ही प्राप्त करना चाहिए। मूंगफली की गुच्छेदार प्रजातियों में 90 से 100 किलोग्राम व अर्ध फैलने वाली प्रजातियों का 75 से 80 किलोग्राम दाने प्रति हेक्टेयर की आवश्यकता होती है। यदि बीज उपचारित नहीं है तो बीज को बुआई से पहले 2 ग्राम थीरम तथा 1 ग्राम कार्बेंडाजिम से प्रति किलोग्राम बीज को शोधित कर लेना चाहिए। इस शोधन के 5 से 6 घंटे बाद बोने से पहले बीज को मूंगफली के विशिष्ट राइजोबियम कल्चर से उपचारित कर लेना चाहिए। 250 ग्राम का कल्चर 10 किलोग्राम बीज के लिए पर्याप्त होता है। राइजोबियम कल्चर से उपचारित बीज को दो तीन घंटे छाया में सुखाकर बुआई करनी चाहिए। उपचारित बीज की बुआई सुबह 10 बजे से पहले या 4 बजे के बाद करनी चाहिए। मूंगफली की बुआई जून के द्वितीय सप्ताह से जुलाई के प्रथम सप्ताह तक अवश्य कर लेना चाहिए। बुआई में गुच्छेदार प्रजातियों के लिए लाइन से लाइन की दूरी 30 सेंटीमीटर तथा पौधे से पौधे की दूरी 10 सेंटीमीटर तथा फैलने व अर्ध फैलने वाली प्रजातियों के लिए लाइन से लाइन की दूरी 45 सेंटीमीटर तथा पौधे से पौधे की दूरी 15 सेंटीमीटर एवं बीज की बुआई तीन से चार सेंटीमीटर की गहराई पर करनी चाहिए। खाद एवं उर्वरक। मूंगफली की अच्छी उपज प्राप्त करने के लिए संतुलित उर्वरकों का प्रयोग करना चाहिए। मृदा परीक्षण के आधार पर उर्वरकों का प्रयोग लाभदायक रहता है। यदि किसी कारणवश मृदा परीक्षण ना हो पाया हो तो 100 से 150 कुंटल सड़ी गोबर की खाद या कंपोस्ट खाद खेत तैयारी के समय आखिरी जुताई में मिला देना चाहिए। 20 किलोग्राम नत्रजन, 60 किलोग्राम फास्फोरस, 45 किलोग्राम पोटास तत्व के रूप में तथा 250 किलोग्राम जिप्सम एवं 4 किलोग्राम बोरेक्स प्रति हेक्टेयर की दर से देना चाहिए। नत्रजन, फास्फोरस एवं पोटास पूरी मात्रा तथा जिप्सम की आधी मात्रा बुआई के समय कूड़ में बीज के नीचे दो से तीन सेंटीमीटर गहराई पर डालना चाहिए। जिप्सम की शेष आधी मात्रा तथा बोरेक्स की संपूर्ण मात्रा फसल की तीन सप्ताह की अवस्था में टॉप ड्रेसिंग के रूप में बिखेर कर देनी चाहिए। सिंचाई। मूंगफली वर्षा आधारित फसल है, अतः सिंचाई की कोई विशेष आवश्यकता नहीं होती है। मूंगफली की फसल में इन अवस्थाओं में जैसे कि प्रारंभिक वानस्पतिक वृद्धि अवस्था, फूल बनना, खूंटियाँ बनना, पैगिंग व फली बनने की अवस्था में सिंचाई अवश्य होती है। यदि इस अवस्था में खेत में नमी की कमी दिखाई दे तो आवश्यकतानुसार सिंचाई करनी चाहिए। खेत में आवश्यकता से अधिक जल को खेत से तुरंत बाहर निकाल देना चाहिए, अन्यथा वृद्धि व उपज पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। खरपतवार नियंत्रण। मूंगफली की अच्छी पैदावार लेने के लिए कम से कम दो निराई गुड़ाई करनी चाहिए। पहली निराई गुड़ाई बुआई के पंद्रह दिन बाद तथा तीस से पैंतीस दिन बाद दूसरी निराई गुड़ाई करनी चाहिए। इससे जड़ों का फैलाव अच्छा होता है, साथ ही भूमि में वायु संचार भी बढ़ता है और मिट्टी चढ़ाने का कार्य स्वतः हो जाता है, जिससे उत्पादन बढ़ता है। पैगिंग के समय निराई गुड़ाई नहीं करनी चाहिए। रासायनिक विधि से खरपतवार नियंत्रण के लिए पेंडामेथिलीन तीस ईसी की तीन दशमलव तीन लीटर मात्रा या एलाक्लोर पचास ईसी की चार लीटर मात्रा को 700 से 800 लीटर पानी में घोलकर बुआई के दो तीन दिन के अंदर बीज जमाव से पहले भूमि पर छिड़काव करना चाहिए, जिससे कि मौसमी घास एवं चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों का जमाव ही ना हो सके। रोग नियंत्रण। मूंगफली में crown rot, charcoal rot, bud necrosis एवं टिक्का रोग लगते हैं। क्राउन रॉट, यह रोग मूंगफली में प्रारंभिक अवस्था अर्थात अंकुरण के समय दिखाई देता है। इस रोग से ग्रसित हिस्से पर काली फफूंदी उग जाती है, जो स्पष्ट दिखाई देती है। इस रोग के नियंत्रण के लिए बीज को शोधित करने के बाद ही बोना चाहिए। चारकोल रॉट, यह रोग नमी की कमी तथा तापक्रम अधिक होने पर फसल की जड़ों में दिखाई देता है। प्रभावित पौधे में जड़ें भूरी होने लगती हैं और पौधा सूख जाता है। इस रोग के नियंत्रण के लिए बीज को शोधन के बाद ही बोना चाहिए तथा खेत में नमी बनाए रखना चाहिए। बड निक्रोसिस, इस रोग में शीर्ष कलियां सूख जाती हैं, पौधे की बढ़वार रुक जाती है। रोगग्रसित पौधों में नई पत्तियां छोटी बनती हैं तथा पत्तियां गुच्छे में निकलती हैं। पौधा अंत तक हरा रहता है, किंतु रोगग्रसित पौधों में फूल फल नहीं बनते हैं। इस रोग के नियंत्रण के लिए डाइमिथोएट तीस ईसी एक लीटर प्रति हेक्टेयर की दर से छिड़काव करना चाहिए। टिक्का रोग, इस रोग में पत्तियों पर हल्के भूरे रंग के गोल धब्बे बन जाते हैं, जिनके चारों ओर निचली सतह पर पीले घेरे होते हैं। उग्र प्रकोप से तने तथा पुष्प शाखाओं पर भी धब्बे बन जाते हैं। नियंत्रण हेतु जिनेब पचहत्तर प्रतिशत घुलनशील चूर्ण दो दशमलव पाँच किलोग्राम अथवा जीरम सत्ताईस प्रतिशत तीन लीटर प्रति हेक्टेयर की दर से दो से तीन छिड़काव दस दिन के अंतराल पर करना चाहिए। कीट नियंत्रण, मूंगफली में सफ़ेद गिडार, दीमक, हेयरी कैटरपिलर कीट लगते हैं। सफ़ेद गिडार, इसकी गिडारें पौधों की जड़ें खाकर पूरे पौधे को सुखा देती हैं। इसका प्रौढ़ मूंगफली की फसल को हानि नहीं करता है। इसकी रोकथाम के लिए बुआई के तीन चार घंटे पूर्व क्लोरपायरीफॉस 20 ईसी या क्यूनालफास 25 ईसी 25 मिलीलीटर प्रति किलोग्राम बीज की दर से बीज को उपचारित करके बुआई करनी चाहिए। खड़ी फसल में प्रकोप होने पर क्लोरपायरीफॉस या क्यूनालफास रसायन की चार लीटर मात्रा प्रति हेक्टेयर की दर से सिंचाई के पानी के साथ प्रयोग करना चाहिए। हेयरी कैटरपिलर पत्तियों को छेद कर छलनी कर देता है। फलस्वरूप पत्तियां भोजन बनाने में अक्षम हो जाती हैं। दीमक ये सूखे की स्थिति में जड़ों तथा फलियों को काटती हैं। जड़ें कटने से पौधे सूख जाते हैं। फली के अंदर गिरी के स्थान पर मिट्टी भर देती हैं। इसकी रोकथाम के लिए बुआई के तीन से चार घंटे पूर्व क्लोरपायरीफॉस 20 ईसी या क्यूनालफास 25 ईसी 25 मिलीलीटर प्रति किलोग्राम बीज की दर से बीज को उपचारित करके बुआई करनी चाहिए। खड़ी फसल में प्रकोप होने पर क्लोरपायरीफॉस या क्यूनालफास रसायन की चार लीटर मात्रा प्रति हेक्टेयर की दर से सिंचाई के पानी के साथ प्रयोग करना चाहिए। खुदाई एवं उपज, जब पौधों की पत्तियों का रंग पीला पड़ने लगे और फलियों के अंदर का टैनिन का रंग उड़ जाए तथा मूंगफली के छिलके के ऊपर की नसें उभर आएँ तो खेत में हल्की सिंचाई करके खुदाई करनी चाहिए और पौधे से फलियों को अलग कर लेना चाहिए। मूंगफली की उपज खरीफ में 25 से 30 कुंटल प्रति हेक्टेयर प्राप्त होती है। धन्यवाद।